अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। ध्यान रखिए योग्य ज़रूरी बातें सुनिए और पढ़िए।
नंबर एक, आम पन्ना बनाते समय इसमें चार से पाँच चम्मच अदरक का जूस मिला दें। ऐसा करने से आम का पन्ना ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार होगा और ये सेहत के लिए भी बहुत अधिक फ़ायदेमंद है। नंबर दो, यदि नींबू का अचार ख़राब होने लगा तो इसमें थोड़ा सा सिरका डालकर इसे हल्की आंच पर पका लें। ऐसा करने से नींबू का अचार ख़राब होने से बच जाएगा। नंबर तीन, अदरक लहसुन का पेस्ट बनाने के बाद इसमें एक चम्मच नमक और एक चम्मच गरम तेल डालकर अच्छे से मिक्स कर दें। ऐसा करने से अदरक लहसुन का पेस्ट ज़्यादा समय तक ख़राब नहीं होगा। नंबर चार, सूजी का हलवा बनाते समय इसमें पानी की जगह दूध का इस्तेमाल करें। ऐसा करने से सूजी का हलवा अधिक स्वादिष्ट बनकर तैयार होगा। नंबर पाँच, प्याज फ्राई करते समय इसमें एक चुटकी शक्कर डाल दें। ऐसा करने से प्याज जल्दी और कुरकुरा बनकर तैयार होगी। नंबर छः, कंकड़ी बीन्स या किसी अन्य हरी सब्जियों को सूखने से बचाने के लिए इसे एक गीले या नम तौलिया में लपट कर रखें। ऐसा करने से हरी सब्जियां ज़्यादा दिन तक ताज़ी बनी रहेगी। नंबर सात, यदि आप घर पर रसगुल्ला बना रहे हैं तो दूध की सारी मलाई निकालने के बाद ही रसगुल्ले के लिए दूध को फाटें। ऐसा करने से रसगुल्ला ज़्यादा स्पंजी और जूसी बनकर तैयार होंगे।
नंबर आठ, उड़द दाल के वड़े बनाते समय इसमें थोड़ी सी सूजी अवश्य मिला लें। ऐसा करने से बड़े ज़्यादा कुरकुरी और ज़्यादा स्वादिष्ट बनेंगे।
नंबर दस, दूध में मलाई निकालने के लिए इसे पहले अच्छे से उबालने के बाद ठंडा होने के लिए रख दें और फिर इसे पाँच घंटे के लिए फ्रिज में रख दें। ऐसा करने से दूध में अधिक मात्रा में मोटी मलाई जमकर तैयार हो जाएगी। नंबर ग्यारह, समोसे के लिए आटा गूंथते समय मैदे में थोड़ा सा चावल का आटा अवश्य मिला लें। ऐसा करने से समोसे ज़्यादा क्रिस्पी और स्वादिष्ट बनेंगे। नंबर बारह, घर पर पनीर बनाने के लिए दूध को नींबू की बनाई फिटकरी से फाटें। ऐसा करने से कम दूध में अधिक मात्रा में पनीर निकलकर तैयार होगा।
नंबर तेरह, हरी मिर्च को ज़्यादा दिन तक ताज़ा रखने के लिए इन्हें डंठल को तोड़कर फ्रिज में रखें। ऐसा करने से हरी मिर्च लंबे समय तक ताज़े बने रहेंगे। नंबर चौदह, अगर सर्दियों में दही नहीं जम रहा है तो एक समतल थाली में पानी लेकर इसमें दही वाला बर्तन रख दें। ऐसा करने से एक घंटे में ही एकदम बढ़िया दही बनकर तैयार हो जाएगा। नंबर पंद्रह, रसगुल्ले को स्पंजी बनाने के लिए इसे चाशनी में पकाते समय इसमें बीच-बीच में एक से दो बड़े चम्मच पानी डालें। ऐसे करने से चाशनी गाढ़ी नहीं होगी और रसगुल्ला ज़्यादा स्पंजी बनकर तैयार होगा। नंबर सोलह, गुलाब जामुन को अंदर से रसीले और जालीदार बनाने के लिए खोवे में थोड़ा सा पनीर डालकर मिला लें। ऐसा करने से गुलाब जामुन एकदम रसीले, मुलायम और स्वादिष्ट बनेंगे। नंबर सत्रह, हलवे के लिए सूजी को भूनते समय इसमें एक चम्मच बेसन मिला दें। ऐसा करने से हलवे का स्वाद दुगना तक बढ़ जाएगा।
नंबर अठारह, बाजार जैसा एकदम परफेक्ट और लंबे साइज़ के फ्रेंच फ्राइज बनाने के लिए हमेशा चिप्सेना आलू का ही प्रयोग करें और इसे इन्हें काटने के लिए तेज़ धार वाली चाकू का ही इस्तेमाल करें। ऐसा करने से एकदम परफेक्ट फ्रेंच फ्राइज बनकर तैयार होंगे। नंबर उन्नीस, प्लेन मायोनीज में हरी चटनी या टमाटो चिल्ली सॉस या बारीक कटा हुआ धनिया पुदीना डालकर अच्छे से मिक्स कर ले। ऐसा करने से एकदम नए स्वाद वाला डिश बनकर तैयार हो जाएगा। नंबर बीस, भिंडी को बनाते समय इसका चिपचिपापन दूर करने के लिए भिंडी में कुछ नींबू के बूंदे मिला दे। ऐसा करने से भिंडी का चिपचिपापन एकदम चला जाएगा। आपको ये लेख kitchen tips in hindi कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और आप।